दर्शगों मैं आपको आज दिनांक 2 जून 2024 वार रवी वार जेश्ट कृष्ण पक्षितिती एक आदसी तिती रितू ग्रिश्म रितू विक्रम सम्मद 2021 नक्षत्र मूल नक्षत्र आज चंद्रमा मीन रासी में और सूर ब्रसब रासी में रहेगा तता रागुकाल का समय साम 5 बजगर 31 मिनट से लेकर साम 7 बजगर 14 मिनट तक रहेगा जो की कोई भी सुब कार करने के लिए अच्छा नहीं मानते हैं रागुकाल के समय कोई भी सुब कार प्रारम नहीं करना चाहिए आज अब जित मवरत 11 बजगर 32 मिनट से लेकर दुपहर 12 बजगर 48 मिनट तक है जो की किसी भी नएकार को प्रारम करने के लिए अति उत्तम वैसुब माना जाता है दर्सकों हम यह आपका रासीपल अनेकों पंचांगों का संग्रे तता जोतिस सास्त्र के आदार पर नोट्स त्यार करके अपने यूटूब चेनल स्री नारान प्रसादम पर वीडियो अपलोड करके आपके समक्ष प्रिस्तुत करता हूं जो के आज तक सही और सठीक सावित हुआ है रासीपल के अन्त में बताने वाला हूं कि आज रवीबार के दिन हम ऐसे कौन से उपाय करें कि आज का दिन हमारे लिए सुब एवं मंगल में हो जैसे कि घर से यात्रा के लिए निकलें तो क्या खा कर निकलें जिस से कि हमारी य यात्रा सपल रहे और दिन मंगल मैं हो आज रभीवार के दिन कौन सी दिसा में यात्रा करें और कौन सी दिसा में यात्रा करने से बचें रभीवार के दिन कौन से देवी देवता भगवान को पूजने की अधिक मानता है रभीवार के दिन कौन सी वस्तू दान करें तता पू वीडियो में अंत तक बने रहें नहीं तो दर्सकों आदी अदूरी जानकारी ठीक इसी मुआवरे की तरह सिद्ध होती है कहा गया है अदजल गगरी चलकत जाए और अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइ के लिए पॉजिटिव सकारात्म कमेंट जरूर करें जिससे कि हमारा मनोवलवड़े और हम बैतर तरीके से आपका रासी पल सुनाने के लिए उत्सक्राइए दर्सकों हम अब आगे बात करते हैं रासी फल के बारे में आज मेश रासी वालों के लिए आज का दिन कैसा पॉजिटिव क्या रहे गा नयाकार शुरू करने या निवेश करने से पहले उचित जानकारि लें योगा और मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या का इस्वास बनाएं आपको अपने विवार और दिनचर्या में आश्चर्जनग सुधार दिखेगा नेगे टिव क्या रहे का अपनी कार्षमता और योगता पर विश्वास रखें दूसरों के इसजाव आपके लिए गलत हो सकते हैं सियर सट्टा जैसे जोकिम बरे कारियों से दूर रहें इस समय बड़ा नुक्सान होने की भी आसंका बने हुई है यह वह व्यर्त की गत्विद्यों की और आक्रशित रहेंगे विवसाय में ब्यस्तता की बजह से आप विवसाय में ज्यादा वक्त नहीं दे पाएंगे इसलिए कोई परवर्तन करना उचित नहीं है नोक्री पेशा लोग किसी को अपने कार की जानकारी ना दें गोपनियता बना कर रखना जरूरी है प्रेम संबंदों में पर स्वास्ते में त्वचा संबंदी एलर्जी हो सकती है परंप्रागत इलाज को महत दें आपका भाग साली रंग और भाग साली अंक चार है अब आगे हम बात करते हैं ब्रसबरासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर बा वा उ एसे प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा घर में वरिष्ट सदस्यों का आसीरवाद और मारत दर्शन बना रहेगा कोई मांगलिक कारे की योजना बनेगी और खोशी वरा वातावरण रहेगा खर्चे बढ़ेंगे लेकिन आई की इस्तिती भी बेहतर होने से दिक्कत नहीं होगी नेगिटिव क्या रहेगा किसी के साथ वियर्थ वाद विवाद इस्तिती में ना पड़ें आज निवेश से बचें इसके लिए समय अनकुल नहीं हैं विद्यारतियों को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है विवसाय में कुछ दिक्कतें हो सकते हैं अपने सुभाव को सहज बना कर रखें गुस्षे की बज़े से बनते काम बिगड़ सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्ति अपने कामों को बखुवी अंजाव देंगे जिससे अधकारियों के बीच उनकी सराना भी होगी प्रहम संबंदों में पारवारिक सदस्यों का सयोग और एक दूसरे के लिए सम कारात्मक विचार हावी हो सकते हैं मेडिटेशन करें और कुछ समय प्रकरती के साथ व्यतीत करें आपका बागसाली रंगहरा और बागसाली अंक्षय हैं अब आगे बात करते हैं मितुन रासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर का चा गा हासे प्रारम होता है आज पॉजिटिव क्या रहेगा मितुन रासी बालों के लिए परवर्त अंसील ग्रह इस्तिती बनी हुई है इस समय का सद्पयोग करना आपकी कारक्षमता पर नरवर है अपने महत्पूर मुद्दे पर असमंजस की इस्तिती में किसी नजदी की व्यक्ति के साथ सला मस्वरा अ दूसरों के व्यक्तिगत मामलों में उलज ना उल्जे नहीं आपके कुछ खासकार अधूरे रह सकते हैं विद्यारतियों को अपने किसी सब्जेक्ट की समझ ना होने के कारण तनाव रहेगा विवसाई में विवसाई इस्तल पर अपनी उपस्तिती रखें और इस्ता पर की नजर रखना जरूरी है अपने महत्तुन पेपर्स और फाइल्स को विवस्तित रखें आप इसमें अधकारियों के साथ उचित तान्मिल बना कर रखने से आपको कोई ऑथर्टी मिल सकती है प्रेम सम्मंदों में छोटी मोटी पारवारिक बातों को नजर अंदाज करने स गर में उत्तम विवस्ता बनी रहेगी किसी प्रियमित्र से बात होगी जिससे मन प्रफुलत रहेगा स्वास्ते में समश्यां को धैर और सांती से सुल जाएं सारिक रूप से सकारात्मक बने रहने के लिए ध्यान और मेडिटेशन करें आपका भागसाली रंग बादामी औ करकरासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर डा से प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा आज करकरासी वालों के लिए आज कोई ऐसा काम हो सकता है जिसके आपने कभी उम्मत उम्मीद भी नहीं की किसी पारवारिक सदस या संतान उप्रब्दी से घर में क्या रहेगा व्यवसाइक उतल पुतल और आर्थिक मंदी की वजए से परवार के सदस्यों के खर्चों में कटोती करनी पड़ेगी इस समय किसी पर भी ज्यादा विश्वास हानी का कारण बन सकता है व्यवसाइए में व्यवसाइए में नए कार्य करने का रिक्स कर ना ले ये बहुत समय साब्धानी से रहने का है पार्टनर्शिप सम्बंदी व्यवसाइए में कुछ ठोश निड़े लेंगे नौकरी में आपके कार्यों की अधकारियों द्वारा सराना की जाती है पारवारिक प्रेम सम्बंदों में पारवारिक वाताबंड सुकद और खुसनाम रहेगा लेकिन प्रेम संब्मन्नों के कारण घर में तनाव की स्थिति रहेगी स्वास्ते में संतलित अहार के साथ साथ बियायम और योगा जैसी चीजों पर भी ध्यान देना पड़ेगा आपने स्वास्ते के लिए सजग रहें और स्वस्त रहें बागवसाली रंग लाल है और बागवसाली अंग 6 अब आगे बात करते हैं सिंग रासी के बारे में जिनके नाम का पहला मां टासे प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा प्रवावसाली और अन्ववी लोगों के साथ मुलाकात के अफसर न चुकें क्योंकि यह संपर्क आपको नए अफसर प्रदान करेगा अपना बर्चस बना का रखने के लिए समय अन्कूल है नेगेटिव क्या रहेगा सिंगरासी बालों के लिए ध्यान रखें कि जाजा पाने की इच्छा और जल्दवाजी की वज़े से नुकसान हो सकता है इसलिए सैज तरीके से अपने कारियों को विवस्तित करते चलें बच्चों की गत्विदियों पर कड़ी नजर रखें समय र स्था दुर्पयोग करें न करें सद्पयोग करें आय के शुरूत भी बढ़ेंगे आप इसमें अपने सहय यूगिएं के साथ संब्वन में मधूर्था आएगी प्रेप संब्वाज़ी के इच्छुब लोगों को सुब अवसर यसुब समाचार मिल सकते हैं स्वास्ते में म करती सजग रहना जरूरी है आपका भाग साली रंग सपेद और भाग साली अंक पांच है अब आगे बात करते हैं कन्यारासी के वारे में जिनके नाम का पहला अक्षर पा ठा तीन पड़ा ता से प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा कन्यारासी वालों के लिए आज समय अनकूल है आज सकारात्मक इस्तितियां बनेंगी अपने अंदर छेपी प्रत्वा को पेंचाने और उसका उप्योग करें साथ ही इस समय बनाई गई योजनाएं निकट भवस में सुब अवसर प्रदान करने वाली हैं नेगिटिव क्या रहेगा कभी कभी आपका क्रोध औ आपके परवार में परेशानिया उत्पन देते हैं माहुल नकारात्मक हो जाता है अपने विवार को संयमित रखें इस समय प्रापर्टी की खरीद परोग संबंदी निर्णे नालें व्यवसाय में व्यवसाय इस्तल पर कारिप्रणाली में बदलावला करने की आवश सकता ह है कुछ ना कुछ दिक्कतें बनी रहेंगी रुकी हुई पेमिंट आने से आर्थिक परेशानियां हलोंगी नोकरी पेश अब्यक्ति बक्तियों की तरक्की के योग बन रहें अधकारियों से संबंद मदूर बना कर रखें प्रेम संबंदों में किसी नजदी की करवाई बिलकुल ना करें समय पर अपना चेक अप करवाते रहें साबदानी आपको तंदुरुस्त रखेगी भाग साली रंग आपका जामनी है और भाग साली अंक आठ है अब आगे बात करते हैं तुलारासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर राता से प्रारम होत करें इससे आपके कार्य बनेंगे अगर आप अपने विविशा इस्तल के पास गर संबंदी प्रोपर्टी देख रहें तो इस पर गंभीरता से विचार करें ये प्रोपर्टी आपके लिए फलदाई रहेगी नेगिटिव क्या रहेगा आज निकट संबंद्यों के बीच प बन रही हैं विवसाय में कारक्षेत्र में कर्मचारियों की गत्विदियों पर पहनी नजर रखें इस समय अपने काम पर बहुत अधिक मेहनत करने की आवश्चक्ता है नोकरी में इस्थान परवर्तन के योग बने हुएं आपिस का माहुल तनापून रहेगा प्रहिम संब में पारवारिक वातावर्ण खुस्नमा रहेगा नजर्दी की व्यक्तियों के साथ मेल मिलाप जैसा प्रोग्राम बन सकता है स्वास्ते में आर्थ्राइटिस से परेशान व्यक्ति अपना अधिक ध्यान रखें गरिष्ट बोजन से परेज करें आपका भागसाली रंग ब्रिष्चिक रासिक के बारे में चिनके नाम का पहला अक्षर नह या से प्रारम होता है पॉजिटिव क्या नहीं आगए आज उनके लिए ब्रिष्चिक राशिवालों के लिए आपके घर और व्यवसाई में सामंज से बना रहेगा नजर्दी की यात्रा भी सम्मप है जो प्यारेगा सफलता पाने के लिए बहुत अधिक मेनत की जरूरत है दूसरों की बातों पर विश्वास न करके अपने नेने को सर्वो पर ही रखें अगर किसी को पैसा उधार दे रहें तो उससे संबंदित कारवाई करना जरूरी है बरत्मान परिस्तितियों की बज़े से प्रिस्तियां अनकूल होने वाली हैं अपनी कारक प्रणाली में कुछ बदलाव करें नोक्री पेसा लोगों के लिए प्रिस्तितियां अनकूल है प्रैम संबंदों में घर में सुक्सान्ती का वातवन बना रहेगा प्रेम प्रसंग में मदुर्ता बढ़ेगी स्वास्ते में तनाव के कारण डैविटीज और वीपी संबंदी परेशानी हो सकती है अपनी नियमत जाज करवाएं और उचित इलाज लें आपका भागसाली रंग नारंगी और भागसाली अंक पाँच है धनरासी जिनके नाम का पहला अक्षर ये धा फा भा से प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा सकारात्मक अनवभी और वरिष्ट सदस्यों के सानद्य में रहने से बहुत कुछ सीखने का मिलेगा उनका मा आ रहे बदलाव को स्वीकार है ये बदलाव आपके लिए बेहतर साबित होंगे नेगिटिव क्या रहेगा विवार में कुछ बदलाव करने की जरूत है गुश्य और गलत सब्दों के प्रयोग से आपसी सम्मंदों में कटता आ सकती है आज गरह इस्तिती कुछ ऐसी है कि दूसरों की सला की बजाए खुद पर भी भरोसा करना पाइदे बंद रहेगा विवसाय में अपनी कार प्रणाली में परवर्तन करें इस समय अपने विवसाय के लिए और अधिक चिंतन करने की जरूत है सरकारी से वारत लोगों को पदोनती से सम्मंद सुभ विचार समाच मिल सकता है प्रैम संबंदों में दापत्य जीवन में मदरता रहेगी प्रैम संबंद में गलत प्रम्यां की बजए से दूरियां आ सकते हैं स्वास्ते में बरत्मान मोसम में लापर्वाही करना उच्छित नहीं वातावन के इंसार अपना आहर रखें आपका भाग्साली र खा गा से प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा अनववी और खास लोगों से मुलाकात होगी आपको कुछ महत्पूर अवसर मिलेंगे अपनी सूजबूज और कारिक शमता से परिष्टितियां अनकूल कर लेंगे इस समय सोच समझ कर किया गया फैसला बवस्च में आत्मकदादें किसी बहारी ब्यक्ति के हस्तक्षेप से घर की विवस्था बिवस्था बिगड़ सकती है कुछ समय बच्चों के साथ भी समय व्यतीत करना जरूरी है विवसाई में विवसाई में अपनी सूजबूज और समझदारी से मुश्किल समिस्या काल मिलेगा से लिए पारदर्स्ता रखना जरूरी है सरकारी सेवरत लोगों को अत्रिक्त कार मिल सकता है प्रेम संबंदों में पारवारिक वाता बरन सुकद और खुसनमा रहेगा प्रेम प्रसंगों में नजदी किया बढ़ेंगी स्वास्ते में गैस और एस्टीडी बढ़ सकती है हल का सुपाच्य बोजन और दिन चर्या विवस्तित रखें आपका बागशाली रंग सफेद और बागशाली अंक तीन है अब आगे बात करते हैं कुम्रासी के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर गू सा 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 दा से प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा आज कुम्र से भी संस्ताया किसी दार्मिक इस्तल पर जरूर व्यतीत करें इससे आपको सांती मिलेगी और मान सम्मान में भी बढ़ेगा रुके काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान केंद्रत रखें अपने बजट का ध्यान दें अभी लाब की इस्तिती अपेक्षा विया की संभाव करना बहुत जादा हैं बाईयों से किसी बात को लेकर कहा सुनी हो सकती है गुस्से और वाद विवाद की अपिक्षा सांती से मामला निप्टाने की कोसिज करें विवसाय में मार्केट में आप अपनी योगता और प्रत्वा के बल पर नई उपलब दियां हासिल होंगे ले आहिम संबंदों में जीवन साती की सला आपके लिए रात और सुकुन देने का काम करेगी आप अपने कारियों को अधिक बेतर तरीके से कर पाएंगे स्वास्ते में घर के किसी सदस के स्वास्त को लेकर चिंता रहेगी तुरंत इलाज करवाएं आपका वागशाली रंग ज जाजंडा था से प्रारम होता है पॉजिटिव क्या रहेगा मीन रासी वालों के लिए आज दिन बर चुनोतियां बनी रहेंगी लेकिन अपनी उर्जा और जोस को सकारात्मक दिसा में लगाने से सुप प्रणाम भी मिलेंगे जरूरत मंदों को और बुजर्गों की सेवा म अपना योगदाना बस दें इस से आपको सुकुन मिलेगा नेगिटिव क्या रहेगा आज आपके ऊपर जिमेदारीों का बोज रहेगा पारवारिक समिश्या को आपसी सामंजस से सुजाने का प्रयास करें नकारात्मक बातों को अपने उपर हावी ना होने दें कोई काम ब प्रेम संब्मंदों में पारवारिक सद्रिश्यों के बीच उचित तालमिर और प्रेम बना रहेगा प्रेम संब्मंदों को विवा में प्रणित होने के लिए परवार में सला मस्वरा हो सकता है स्वास्ते में स्वास्ते ठीक रहेगा अत्य दिक व्यस्ता की बज़े से ठकान और कमजोरी रह सकती है आपका भागसाली रंग सपेद और भागसाली अंक छे है दर्सकों ये रहा हमारा रासीपल आप हमारे साथ वीडियो में बने रहें अब आगे हम बताने वाले हैं आज द कौन सी दिसा में यातर करें जिस से के आपका दिन सफल रहे और मंगल महर हैं कि हम अगर यात्रा के लिए आज रभिवार के दिन निकलें तो क्या खाकर निकलें, और हम कौन सी दिसा में यात्टरा करें, जिससे की हमारा दिन आज सुब एवं मंगल में रहें, आज हम कौन से देवी देवता वunta को पूजने की अधिक मानता है, आज कौन से मंत्र का जाप करें, कौन से वस्त्र पहन कर पूजा करें, आज कौन सा टोटका करें, जिससे हमारे सभी कश्ट दूर हो जाएं, तो दर्शको आप हमारे साथ वीडियो में अंत्र तक बने रहें, अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चेनल को कर लें, तो मैं बताने जा रहा हूं, रविवार को क्या खाकर जाना चाहिए, रविवार को गी अत्वा दलिया खाकर यात्रा करनी चाहिए, तो आपकी यात्रा सफल रहने वाली है, रविवार को कार की सफलता के लिए पान खाकर घर से निकलना चाहिए, रविवार को कौन उसी दिसा में यात्रा नहीं करनी चाहिए दक्षिन दिसा की यात्रा की मनाई होती है या फिर सावधानी पूरवक इस दिसा में यात्रा करने की सला दी जाती है वास्तु के अंसार सुक्रवार और रविवार को दिन पस्चिम दिसा और दक्षिन पस्चिम कोण में दिसासूल माना जाता है दिसासूल का मतलब होता है कि उस दिसा में नहीं जाना है इन दिनों बताई गई दिसाओं में यात्रा करने से बचना चाहिए रविवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए जोति सास्त के अंसार रविवार को नमक खाने से स्वास्त पर खराब असर पड़ता है ऐसा करने से व्यक्ति के हर कार में बादा आने लगती है यही नहीं इस साम को भोजन सूरास्त से पहले कर लेना भी जरूरी माना जाता है रविवार को ब्रत रखने से क्या फायदा है रविवार के दिन भगवान सूर देव की पूजा की जाती है बहुत से लोग इस दिन ब्रत भी रखते हैं रविवार का ब्रत रखने से समस्त सारी कष्टों से मुक्ति मिलती है और व्यक्ति असीम दुख सुखों को प्राप्त कर जोतिस में सूर्देव को नव ग्रहों का राजा कहा जाता है इसलिए नव ग्रहों की सांती के लिए भी सूर्देव की उपासना की जाती है रवीवार के बुरत में साम को क्या खाना चाहिए रवीवार के बुरत में गुड के साथ गेऊं की रोटी अत्वा दलिया खाने का विदान है इस बुरत में नमक का सेवन बिलकुल नहीं किया जाता है ऐसे में इस खाने पीने में नमक न डालें और किसी माध्यम से इसे गिरहन ना करें रविवार को सूर्व पूजा कैसे करें सुबह ब्रह्म मुरत में उठ जाएं और इस्नान कर साप कपड़े जारन करें गड़ी जी का ध्यान करें तामे के लोटे में जल लालप रोली अक्षत और कालात मिला कर उखते हुए सूर को अरग देते समय सूर मंत्र और गायत्री मंत्र को पढ़ें रविवार के दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए रवीवार को क्या नहीं करीदना चाहिए जोतिस के अंसार रवीवार के दिन आपको कुछ चीजों की खरीदारी से बचना चाहिए क्योंकि यह असुब माना जाता है आपको आर्थ खानी हो सकती है सूर दोस का सामना करने से बचने के लिए रवीवार के दिन गर के निर्मान के सामान और बागवानी सामान खरीदने से बचना चाहिए रवीवार के दिन कौन सा तोटका करना चाहिए रवीवार के दिन इसनान ध्यान के बाद जल में रोली मिलाकर सूरदेव को अरग दें इस समय ओम वासदेवाई नमय मंत्र का जाब करें ऐसा करने से कुंडली में सूरवली होता है रवीवार के दिन प्राते काल में मचलियों को आटे की गोलियां खिलाएं रवीवार को क्या धान करना चाहिए सास्तरों के अंसार रवीवार के दिन स्रिद अंसार गरीवों को फलकपड़े भोजन में संबंदित चीजहों का धान करना चाहिए ऐसा करने से असाय लोगों से उनकी दुआएं पराप्त होती हैं इसके अलावा रवीवार के दिन चावल दूद और गुड का दान कर सकते हैं इन दिनों का दान करना उत्तम होता है शूर को अर्ग देते समय कौन सा मंतर बोलना चाहिए मंत्र के साथ अर्ग देने से पूजा का लाव सीगर मिलता है भगवान सूर को जल देते समय ओम आदित्याई नमे मंत्र का जाब करें इसके अलावा ओम ग्रणी सूर्याई नमे मंत्र का जाब करना चाहिए सूरव को जलतेते समय अपना मों पूरव दिसाब की तरब करें और मैं आपको अधिक जानकारी के लिए बता देता हूँ कि आप सूरव को अर्ग देते समय अगर कोई मंत्र याद नहीं है तो गाइत्री मंत्र लगबग समी को याद होता है तो सूर को अरग देते समय गायत्री मंत्र का मन ही मन उच्चारण करना चाहिए मंत्रों का राजा कौन सा है अन्य सभी मंत्रों की उत्पत्ती भी गायत्री के गर्व से ही हुई है इसलिए गायत्री मंत्रों को सभी मंत्रों का राजा और गुरु मंत्र का गया है बेदों में तो यहां तक कागया है कि गायत्री मंत्र की साधना करने से सभी मंत्रों के जपने का लाव स्वता ही मिल जाता है ब्रह्मरसी ब्रस्वामित्र जी को गायत्री का पर्थमरसी कहा जाता है तो दर्शकों ये रहे आपके रवीवार के उपाए अगर आप रवीवार के दिन एन नियमों को खपालन करते हैं तो आपका दिन सुब एवं मंगल में रहने बाला हैं अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो इसी प्रकार की धार्मिक जानकारी के लिए प्रति दिन राशी पल जाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें रादे रादे जैस्री रादे